तो दोस्तों आज हम डिस्कस करते हैं क्या grace Mark लगने के बाद आपको जॉब मिल जाती है। वो grace Mark हो सकता है आपका बीएससी में हो, हो सकता है आपका बीटेक में हो, हो सकता है आपका बीई में हो, हो सकता है आपका बीसीए में हो, व्हाटएवर। क्या grace Mark के बाद आपको जॉब मिल जाती है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इनिशियल आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। जब आप फ्रेशर होते हो तो मे भी हो सकता है कोई बड़ी कंपनी हो, बड़ी कंपनी आप कोई भी MNC कंपनी उठा के ले लो, चाहे वो विप्रो हो, एचसीएल हो, आईबीएम हो, टेक महिंद्रा हो, कोई भी एक ब्रांड अपने में आप उठा के ले लो। अगर वहाँ पे जाओगे हो सकता है जब फ्रेशर आपको प्रॉब्लम हो कि आपका grace Mark लगा है, मतलब मैं, मैं यहाँ पे सिर्फ एक दो परसेंट की बात कर रहा हूँ। एंड इसके अलावा अगर आप कंपनीज में कहीं भी जाते हो तो grace Mark आपका मैटर नहीं करता है। आपके पास स्किल्स क्या हैं, आप इंटरव्यू में कैसा परफॉर्म कर पा रहे हो, तो वो सारी चीज़ें मैटर करती हैं। आप ये सोच के मत बैठो कि नहीं यार मेरा तो grace Mark लगा हुआ है, हो सकता है जॉब ना मिले, हो सकता है प्रॉब्लम हो जॉब मिलने में। तो ऐसी किसी भी सिचुएशन को लेके आप मत बैठो, ऐसा नहीं होता। आपको grace Mark के बाद भी जॉब मिलती हैं। मेरे कई फ्रेंड्स हैं जिन्होंने बीटेक किया था कंप्यूटर साइंस से, उनकी ग्रेस लगी हुई थी और आज वो एक बड़ी से बड़ी MNC कंपनी में काम कर रहे हैं और अच्छा खासा पैकेज है उनका। तो नो मैटर कि अगर आपके किसी भी एक सब्जेक्ट में ग्रेस लग गया है तो ऐसा नहीं कि आपको जॉब नहीं मिलेगी, बट यहाँ पे ये ध्यान देना कि आपकी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। जैसे कि आपने अगर फॉर एग्जांपल बीटेक किया है तो बीटेक में आपको अराउंड सेवन ईयर्स का टाइम मिलता है। एक सब्जेक्ट में अगर आपको बैक लग गई है तो फोर्थ सेमेस्टर तक आते आते, फोर्थ जो एट सेमेस्टर होते हैं टोटल, एक्चुअली फोर्थ ईयर तक आते आते वो आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। एंड जब आपको फाइनल डिग्री मिले तो उसमें आपकी कोई बैकलॉग नहीं होनी चाहिए। एंड इसी में एक थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है कि नहीं अगर आपकी डिग्री चार साल से पाँच साल की हो गई या छः साल की होगी तो, तो हाँ उसमें कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि आपका फिर वहाँ पे एक साल का एजुकेशन गैप भी निकल के आ जाएगा कि चार साल का होता है, आपने पाँच साल में कंप्लीट किया है। बट स्टिल स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन में हमेशा आपके लिए जगह होती है, तो कभी ये सोच के मत बैठें कि नहीं मेरे सब्जेक्ट में ग्रेस लगे हुए हैं या मैं ग्रेस मार्क्स से पास हुआ तो जॉब नहीं मिलेगी। और जैसे ही आपको दो दो साल, चार साल या पाँच साल का एक्सपीरियंस होता है, फिर तो वो MNC कंपनी भी आपको बुला लेती हैं। तो नो डाउट grace Mark के बाद भी जॉब मिल जाती है। बाकी अगर आप Hardware Networking या टेक्निकल सपोर्ट या Networking में आप जॉब सर्च कर रहे हो तो नीचे मैंने कुछ Questions दिए हुए हैं, आप उसको चेकआउट कर सकते हो, जो कि आपको 95% अराउंड वही मिलने वाले हैं। मेरा बेस्ट रिज्यूमे पड़ा, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.